नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपसे लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ राजनीतिक विज्ञान चैप्टर नौ, संविधान एक जीवित दस्तावेज पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। मुख्य बिंदु, किसी भी अच्छे संविधान में जीवंतता होना अनिवार्य है ताकि उसमें बदलते समय में अनुरूप बदलाव लाया जा सके। भारतीय संविधान एक जीवित दस्तावेज है। लागू होने के समय से यह अपने आप में बदलाव लाता रहा है। भारतीय संविधान में मई 2013 तक अट्ठानवे संशोधन हो चुके हैं। संशोधनों के मामले में भारतीय संविधान लचीलेपन और कठोरता का सम्मिश्रण है। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दी गई है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया केवल संसद में ही प्रारंभ हो सकती है। संविधान संशोधन विधेयक के मामले में राष्ट्रपति का पुनर्विचार के लिए विधेयक को संसद के पास भेजने का अधिकार नहीं है। सोवियत संघ में चौहत्तर वर्षों के दौरान उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ छत्तीस और उन्नीस सौ सतहत्तर संविधान चार बार बदला गया। सब भारतीय संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया और इस संविधान को 26 जनवरी 1950 को औपचारिक रूप से लागू किया गया। लोकसभा में 545 सदस्य होते हैं, अतः किसी भी संशोधन विधेयक का समर्थन करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों की आवश्यकता होती है। यदि मतदान के समय 300 सदस्य मौजूद हों तो विधेयक पारित करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों के समर्थन की आवश्यकता होगी। प्रश्न नंबर छब्बीस। छब्बीस जनवरी 2006 को हमारे संविधान को लागू हुए छप्पन वर्ष हो गए। दिसंबर 2005 तक इसमें बानवे संशोधन किए जा चुके थे। 2001 से 2003 के बीच का समय गठबंधन की राजनीति का समय माना जाता है। अनुच्छेद चौहत्तर एक में यह स्पष्ट है, स्पष्ट कर दिया गया है कि मंत्रिपरिषद की सलाह राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी होगी। बावन बावनवा तथा इक्यानवेवा संशोधन दल बदल विरोधी कानून के अलावा इस काल में मताधिकार की आयु को 21 से 18 वर्ष करने के लिए संविधान में संशोधन हुआ और तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन भी किए गए। अड़तीसवां, उनतालीसवां और बयालीसवां संशोधन विशेष रूप से विवादास्पद विवादास्पद रहे हैं। जून 1975 में देश में आपातकाल की घोषणा की गई। संविधान का बयालीसवां संशोधन एक बड़ा संशोधन है। इसने संविधान को गहरे स्तर पर प्रभावित किया। अड़तीसवें, उनतालीसवें और बयालीसवें संशोधन के मध्य मध्यम से जो परिवर्तन किए गए थे उनमें से अधिकांश को तिरालीसवें, चौवालीसवें संशोधन के द्वारा निरस्त कर दिया। सन 2000 में भारत सरकार ने उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश श्री वेंकटचलैया की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया, जिसका उद्देश्य संविधान के कामकाज की समीक्षा करना था। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है। संविधान में समय समय पर संशोधन करना आवश्यक होता है क्योंकि क परिस्थिति बदलने पर संविधान में उचित संशोधन करना आवश्यक हो जाता है। ख किसी समय विशेष में किसी समय विशेष में लिखा गया दस्तावेज कुछ समय पश्चात अप्रासंगिक हो जाता है। ग हर पीढ़ी के पास अपनी पसंद का संविधान चुनने का विकल्प होता होना चाहिए। घ संविधान में मौजूद सरकार का राजनीतिक दर्शन प्रति प्रतिबिंबित होना चाहिए। उत्तर क परिस्थिति बदलने पर संविधान में उचित संशोधन करना आवश्यक हो जाता है। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित वाक्यों के सामने सही गलत का निशान लगाएँ। क राष्ट्रपति किसी संशोधन विधेयक को संसद के पास पुनः विचार के लिए नहीं भेज सकता। उत्तर सही। ख संविधान में संशोधन करने का अधिकार केवल जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के पास ही होता है। उत्तर सही। ग न्यायपालिका संवैधानिक संशोधन का प्रस्ताव नहीं ला सकती, परंतु उसे संविधान की व्याख्या करने का अधिकार है। व्याख्या के द्वारा वह संविधान को काफ़ी हद तक बदल सकती है। उत्तर सही। घ संसद संविधान के किसी भी खंड में संशोधन कर सकती है। उत्तर गलत। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन कौन भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया में भूमिका निभाते हैं? इस प्रक्रिया में यह कौन शामिल होते हैं? क मतदाता, ख भारत का राष्ट्रपति, ग राज्य की विधान सभाएँ, घ संसद, ग राज्यपाल, च न्याय न्यायपालिका। उत्तर क मतदाता। मतदाता भारत में मतदान जनता अप्रत्यक्ष रूप से मतदान के द्वारा अपने क्षेत्र के प्रतिनिधि का चुनाव करते हैं और यह चुन चुने हुए प्रतिनिधि मतदान मतदाता की राय को पसंद या विधान सभा में पेश करते हैं। उत्तर ख भारत का राष्ट्रपति। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया में सभी विधेयकों की तरह संशोधन विधेयक को भी राष्ट्रपति के अनुमोदन के लिए भेजा जाता है, परंतु इस मामले में राष्ट्रपति का को पुनः विचार करने का अधिकार नहीं है। उत्तर ग राज्य की विधानसभाएँ। राज्य विधान पालिकाओं की संविधान संशोधन के मामले में सीमित भूमिका है। कोई भी संविधान संशोधन प्रस्ताव राज्य की विधानसभा में पेश नहीं किया जा सकता है जब तक कि सरकार से बिल पारित होने के बाद बिल आधे राज्यों की विधान पालिकाओं से पारित कराया जाता है। उत्तर ग संसद संविधान संशोधन की प्रक्रिया संसद से ही शुरू होती है। संसद के विशेष बहुमत के अलावा किसी बाहरी एजेंसी जैसे संविधान आयोग या किसी अन्य निकाय की संविधान की संशोधन प्रक्रिया में कोई भूमिका नहीं होती है। उत्तर अंग राज्यपाल संविधान संशोधन में कोई भूमिका नहीं निभाते हैं। उत्तर च न्यायपालिका संविधान संशोधन में कोई भूमिका नहीं निभाते हैं। प्रश्न नंबर चार।
इस अध्याय में आपने पढ़ा कि संविधान का बयालीसवां संशोधन अब तक का सबसे विवादास्पद संशोधन रहा है। इस विवाद के क्या कारण थे? क, यह संशोधन राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान किया गया था। आपातकाल की घोषणा अपने आप में ही एक विवाद का मुद्दा था। ख, यह संशोधन विशेष बहुमत पर आधारित नहीं था। ग, इसे राज्य विधानपालिकाओं का समर्थन प्राप्त नहीं था। घ, संशोधन के कुछ उपबंध विवादास्पद थे। उत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ छिहत्तर तीन वर्ष के अंतराल में दस संवैधानिक संशोधन किए गए। इन संशोधनों के माध्यम से सत्तारूढ़ दल संविधान के मूल स्वरूप को बिगाड़ना, बिगाड़ी, बिगाड़ना चाहता है। इस संबंध में अड़तालीसवां, उनतालीसवां और बयालीसवां संशोधन विशेष रूप से विवादास्पद रहे हैं विवादास्पद रहे हैं। जून 1975 में देश में आपातकाल की घोषणा की गई। यह तीन संशोधन इसी पृष्ठभूमि से निकलते थे। इन संशोधनों का लक्ष्य संविधान के कई महत्वपूर्ण हिस्सों में बुनियादी परिवर्तन करना था। प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य विभिन्न संशोधनों के संबंध में विधायिका और न्यायपालिका के टकराव की सही व्याख्या नहीं करता? क, संविधान की नई, संविधान की कई तरह से व्याख्या की जा सकती है। ख, खंडन मंडन, बहस और मतभेद लोकतंत्र के अनिवार्य अंग होते हैं। ग, कुछ नियमों और सिद्धांतों को संविधान के संविधान में अपेक्षाकृत ज़्यादा महत्व दिया गया है। कतिपय संशोधनों के लिए संविधान में विशेष बहुमत की व्यवस्था की गई है। घ, नागरिकों के अधिकारों की रक्षा की ज़िम्मेदारी विधायिका को नहीं सौंपी जा सकती। अंग, न्यायपालिका केवल किसी कानून की संवैधानिक के बारे में फैसला दे सकती है। वह ऐसे कानून की वांछनीयता से जुड़ी राजनीतिक बहसों का निपटारा नहीं कर सकती। उत्तर। घ, नागरिकों के अधिकारों की रक्षा की ज़िम्मेदारी विधायिका को नहीं सौंपी जा सकती। प्रश्न नंबर छः, बुनियादी ढांचे के सिद्धांत के बारे में सही वाक्य को चिन्हित करें, गलत वाक्य को सही करें। क, संविधान में बुनियादी मान्यताओं का खुलासा किया गया है। ख, बुनियादी ढांचे को छोड़कर विधायिका संविधान के सभी हिस्से हिस्सों में संशोधन कर सकती है। ग, न्यायपालिका ने संविधान के उन पहलुओं को स्पष्ट कर दिया है जिन्हें बुनियादी ढांचे के अंतर्गत या उसके बाहर रखा जा सकता है। घ, यह सिद्धांत सबसे पहले केशवानंद भारती मामले में प्रतिपादित किया गया है। अंग, इस सिद्धांत से न्यायपालिका की शक्तियाँ बढ़ी हैं। सरकार और विभिन्न राजनीतिक दलों ने भी बुनियादी ढांचे के सिद्धांत को स्वीकार कर लिया है। उत्तर, उपरोक्त में दिए गए सभी कथन सही हैं। प्रश्न नंबर सात, सन 2000-2003 के बीच संविधान में अनेक संशोधन किए गए। इस जानकारी के आधार पर आप निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष निकालेंगे? क, इस काल के दौरान किए गए संशोधनों में न्यायपालिका ने कोई ठोस हस्तक्षेप नहीं किया। ख, इस काल के दौरान एक राजनीतिक दल के पास विशेष बहुमत था। ग, कतिपय संशोधनों के पीछे जनता का दबाव काम कर रहा था। घ, इस काल में विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच कोई वास्तविक अंतर नहीं रह गया था। घ, यह संशोधन विवादास्पद नहीं थे तथा संशोधनों के विषय को लेकर विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच सहमति पैदा हो चुकी थी। उत्तर, क, इस काल के दौरान किए गए संशोधनों में न्यायपालिका ने कोई ठोस हस्तक्षेप नहीं किया। घ, इस काल में विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच कोई वास्तविक अंतर नहीं रह गया था। प्रश्न नंबर आठ, संविधान में संशोधन करने के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता क्यों पड़ती है? व्याख्या करें। उत्तर, विधायिका में किसी प्रस्ताव या विधेयक को पारित करने के लिए सदन में उपस्थित सदस्यों के साधारण बहुमत की आवश्यकता होती है। यह सभी सदस्य एक विधेयक पर मतदान करते हैं। अगर इन सदस्यों में से कम से कम 124 सदस्य विधेयक के पक्ष में मतदान करते हैं तो इस विधेयक को पारित माना जाता है, लेकिन संशोधन विधेयक पर यह बात लागू नहीं होती। विधान संविधान में संशोधन करने के लिए दो प्रकार के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। नंबर एक, पहले संशोधन विधेयक के पक्ष में मतदान करने वाले सदस्यों की संख्या सदन के कुल सदस्यों की संख्या की कम से कम आधी होनी चाहिए। नंबर दो, दूसरे संशोधन का समर्थन करने वाले सदस्यों की संख्या मतदान में भाग लेने वाले सभी सदस्यों की दो तिहाई होनी चाहिए। संशोधन विधेयक को संसद के दोनों सदनों में स्वतंत्र रूप से पारित करने की आवश्यकता होती है। इसके लिए संयुक्त सत्र बुलाने का प्रावधान नहीं है। कोई भी संशोधन विधेयक विशेष बहुमत के बिना पारित नहीं किया जा सकता। लोकसभा में 545 सदस्य होते हैं, अतः किसी भी संशोधन विधेयक का समर्थन करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों की आवश्यकता होती है। सरकार मतदान के समय 300 सदस्य मौजूद हो तो विधेयक पारित करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों के समर्थन की आवश्यकता होगी। प्रश्न नंबर नौ, भारतीय संविधान में अनेक संशोधन न्यायपालिका और संसद की अलग अलग व्याख्याओं और व्याख्याओं का परिणाम रहे हैं। उदाहरण सहित व्याख्या करें। उत्तर, भारतीय संविधान में अनेक संशोधन न्यायपालिका और संसद की अलग अलग व्याख्याओं का परिणाम परिणाम रहे हैं जो निम्नलिखित हैं। नंबर एक, तकनीकी भाषा में संशोधन या प्रशासनिक। भारतीय संविधान की पहली श्रेणी में तकनीकी भाषा में संशोधन या प्रशासनिक संशोधन है जो प्रकृति के हैं और यह संविधान के मूल उपलब्धों को स्पष्ट बनाने, उनकी व्याख्या करने तथा छिटपुट संशोधन से संबंधित है। उन्हें केवल सिर्फ तकनीकी भाषा में संशोधन कहा जा सकता है। वास्तव में वह इन उपबंधों में कोई विशेष बदलाव नहीं करते हैं।
उदाहरण के लिए उच्च न्यायालय या न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति निवृत्ति की आयु सीमा का साठ वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष पंद्रहवां संशोधन करना और इसी प्रकार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन बढ़ाने संबंधित सर्वोच्च संशोधन पचपनवां संशोधन है तथा विधायिकाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण संबंधी संशोधन है, जो मूल्य उपलब्ध हैं, उपलब्ध में आरक्षण की बात दस वर्ष की अवधि के लिए कही गई थी, परंतु इन वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व देने के लिए इस अवधि को प्रत्येक दस वर्षों की समाप्ति पर एक संशोधन द्वारा आगामी दस वर्षों के लिए बढ़ावा, बढ़ाना आवश्यक समझा गया। नंबर दो, संविधान की व्याख्या। संविधान की व्याख्या को लेकर न्यायपालिका और सरकार के बीच अक्सर भेद, मतभेद पैदा होते रहे हैं। संविधान में अनेक संशोधन इन्हीं मतभेदों की उपज के रूप में देखे जा सकते हैं। इस तरह के टकराव पैदा होने पर संसद को संशोधन का सहारा लेकर संविधान की किसी एक व्याख्या को प्रमाणित सिद्ध करना पड़ता है। प्रजातंत्र में विभिन्न संस्थाएँ संविधान और अपनी शक्तियों की अपने अपने तरीके से व्याख्या करती हैं। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था का एक अहम लक्षण है। कई बार संसद इस न्यायिक व्यवस्थाओं, न्यायिक व्याख्याओं से सहमत नहीं होती है और उसे न्यायपालिका के नियमों को नियंत्रित करने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ता है। 1970 से 1975 के दौरान ऐसी अनेक परिस्थितियाँ पैदा हुई। उदाहरण के लिए मौलिक अधिकारों और नीति निर्देशक सिद्धांतों को लेकर संसद और न्यायपालिका के बीच अक्सर मतभेद पैदा होते रहते हैं और इसी प्रकार निजी संपत्ति के अधिकार के दायरे तथा संविधान में संशोधन के अधिकार की सीमा को लेकर भी दोनों के बीच विवाद उठते रहते हैं। नंबर तीन, राजनीतिक में आम सहमति के माध्यम से संशोधन। में बहुत से संशोधन ऐसे हैं जिन्हें राजनीतिक दलों की आपसी सहमति का परिणाम माना जा सकता है। यह संशोधन तत्कालीन राजनीतिक दर्शन और समाज की आकांक्षाओं को समाहित करने के लिए किए गए थे। दल बदल विरोधी कानून बावनवा तथा इक्यानवेवां संशोधन के अलावा इस काल में मताधिकार की आयु को इक्कीस से अठारह वर्ष करने के लिए संविधान में संशोधन हुआ और तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन किए गए थे। इस काल में नौकरियों में आरक्षण सीमा बढ़ाने और प्रवेश संबंधित नियमों को स्पष्ट करने के लिए भी संशोधन किए गए। सन उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के बाद इन कदमों को लेकर देश के एक आम सहमति का माहौल पैदा हुआ और इन मुद्दों से संबंधित संशोधन पारित करने में कोई खास दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ा। नंबर चार, विवादास्पद संशोधन। भारतीय संविधान में संशोधन करने के प्रश्न पर आज तक कोई विवाद उत्पन्न नहीं हुआ है, परंतु अस्सी के दशक में इन संशोधनों को लेकर विधि और राजनीतिक के दायरों में भारी बहस छिड़ी थी। उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ छिहत्तर में के समय में विपक्षी दल इन संशोधनों को संदेह की दृष्टि से देखते थे। इनका मानना था कि इन संशोधनों के माध्यम से सत्तारूढ़ दल संविधान के मूल स्वरूप को बिगाड़ना चाहते हैं। इस संबंध में अड़तीसवां, उनतालीसवां और बयालीसवां संशोधन विशेष रूप से विवादास्पद रहे हैं। जून 1975 में देश में आपातकाल की घोषणा की गई थी। यह तीन संशोधन इसी पृष्ठभूमि से निकले थे। इन संशोधनों का लक्ष्य संविधान के कई महत्वपूर्ण हिस्सों में बुनियादी परिवर्तन करना था। प्रश्न नंबर दस, अगर संशोधन की शक्ति जनता के निर्वाचित प्रतिनिधियों के पास होती है तो न्यायपालिका को संशोधन की वैधता पर निर्णय लेने का अधिकार नहीं दिया जाना चाहिए। क्या आप इस बात से सहमत हैं? सौ शब्दों में व्याख्या करें। उत्तर, संविधान के शेष खंडों में संशोधन करने के लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में प्रावधान किया गया है कि इस अनुच्छेद में संविधान में संशोधन करने के दो तरीके दिए गए हैं। यह तरीके संविधान के सभी अनुच्छेदों पर एक समान रूप से लागू नहीं होते। एक तरीके से अंतर्गत एक तरीके के अंतर्गत संसद में दोनों सदनों के विशेष बहुमत द्वारा संशोधन करने की बात कही गई है। दूसरा तरीका ज़्यादा कठोर है। इसके लिए संसद के विशेष बहुमत और राज्य विधान पालिकाओं की आधी संख्या की आवश्यकताएँ होती है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया संसद से ही शुरू होती है। संसद के विशेष बहुमत के अलावा किसी बाहरी एजेंसी जैसे संविधान आयोग या किसी अन्य निकाय की संविधान की संशोधन प्रक्रिया में कोई भूमिका नहीं होती। इसी प्रकार संसद या कुछ मामलों में राज्य विधान पालिकाओं में संशोधन पारित होने के पश्चात इस संशोधन को पुष्ट पुष्ट करने के लिए किसी प्रकार के जनमत संग्रह की आवश्यकता नहीं होती। अन्य सभी विधेयकों की तरह संशोधन विधेयक को भी राष्ट्रपति के अनुमोदन के लिए भेजा जाता है, परंतु इस मामले में राष्ट्रपति को पुनर्विचार करने का अधिकार नहीं है। इस बातों से पता चलता है कि संशोधन की प्रक्रिया कितनी कठोर और जटिल हो सकती है। हमारे संविधान। अतिरिक्त प्रश्न उत्तर। प्रश्न नंबर एक, भारतीय संविधान में किस प्रकार के संशोधन किया जा सकता है? उत्तर, भारतीय संविधान में तीन तरीके से संशोधन किया जा सकता है। नंबर एक, संसद में सामान्य बहुमत के आधार पर। नंबर दो, संसद के दोनों सदनों में अलग अलग विशेष बहुमत के आधार पर। नंबर तीन, संसद के दोनों सदनों में अलग अलग दो विशेष बहुमत के साथ साथ कुल राज्यों की आधी विधायकों के अनुसमर्थन के आधार पर। प्रश्न नंबर दो, भारतीय संविधान में अब तक किए गए संशोधनों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? उत्तर, भारतीय संविधान में अब तक किए गए संशोधनों को निम्न भागों में बांटा जा सकता है। नंबर एक, तकनीकी या प्रशासनिक। नंबर दो, संविधान की व्याख्याएँ। नंबर तीन, राजनीतिक आम सहमति के माध्यम से संशोधन। प्रश्न नंबर तीन, भारतीय संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत से क्या अभिप्राय है? उत्तर, भारतीय संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत, यह सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में 1973 में दिया था। इसके अनुसार संसद को संविधान में संशोधन करने का अधिकार है, लेकिन वह संविधान की आधारभूत संरचना में बदलाव नहीं कर सकती। प्रश्न नंबर चार, प्रजातंत्र का अर्थ बताइए। उत्तर, प्रजातंत्र का अर्थ है जनताओं का शासन से है और यह विकासशील संस्थाओं से है और इसके माध्यम से ही वह कार्य करता है। सभी राजनीतिक संस्थाओं को लोगों के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए और दोनों को एक दूसरे के साथ मिलकर चलना चाहिए। प्रश्न नंबर पाँच, संविधान को एक जीवन दस्तावेज मान माना है, इसका क्या अर्थ है? यह भारतीय संविधान एक जीवित दस्तावेज है, कैसे? उत्तर, भारतीय संविधान एक जीवित दस्तावेज है। लगभग एक जीवित प्राणी की तरह एक दस्तावेज समय समय पर पैदा होने वाली परिस्थितियों के अनुरूप कार्य करता है। जीवित प्राणी की तरह ही यह अनुभव से सीखता है। समाज में इतने सारे परिवर्तन होने के बाद भी हमारा संविधान अपनी गतिशीलता, व्याख्याओं के खुलेपन और बदलती परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तनशील की विशेषताओं के कारण प्रभावशाली रूप से कार्य कर रहा है। यही लोकतांत्रिक संविधान का असली मापदंड है। प्रश्न नंबर छः, भारतीय संविधान में संशोधन करने के लिए विशेष बहुमत की आवश्यकता क्यों होती है अथवा भारतीय संविधान में विशेष बहुमत का क्या अर्थ होता है, समझाइए। उत्तर, विधायिका में किसी प्रस्ताव या विधेयक को पारित करने के लिए सदन में उपस्थित सदस्यों के साधारण बहुमत की आवश्यकता होती है। यह सभी सदस्य एक विधेयक पर मतदान करते हैं। अलग अगर इन सदस्यों में से कम से कम 124 सदस्य विधेयक के पक्ष में मतदान करते हैं तो इस विधेयक को पारित माना जाता है, लेकिन संशोधन विधेयक पर यह बात लागू नहीं होती। संविधान में संशोधन करने के लिए दो प्रकार के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है। पहले संशोधन विधेयक के पक्ष में मतदान करने वाले सदस्यों की संख्या सदन के कुल सदस्यों की संख्या की कम से कम आधी होनी चाहिए। दूसरे संशोधन का समर्थन करने वाले सदस्यों की संख्या मतदान में भाग लेने वाले सभी सदस्यों की दो तिहाई होनी चाहिए। संशोधन विधेयक को सदन संसद के दोनों सदनों में स्वतंत्र रूप से पारित करने की आवश्यकता होती है। इसके लिए संयुक्त सत्र बुलाने का प्रावधान नहीं है। कोई भी संशोधन विधेयक विशेष बहुमत के बिना पारित नहीं किया जा सकता। लोकसभा में 545 सदस्य होते हैं, अतः किसी भी संशोधन विधेयक का समर्थन करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों की आवश्यकता होती है। अक्सर मतदान के समय 300 सदस्य मौजूद हो तो विधेयक पारित करने के लिए दो सौ तिहत्तर सदस्यों के समर्थन की आवश्यकता होगी। प्रश्न नंबर सात, विश्व के आधुनिकता आधुनिकतम संविधानों में संशोधन की विभिन्न प्रक्रियाओं में कौन से सिद्धांत ज़्यादा अहम भूमिका अदा करते हैं? उत्तर, विश्व के आधुनिकतम संविधानों में संशोधन की विभिन्न प्रक्रियाओं में दो सिद्धांत ज़्यादा अहम भूमिका अदा करते हैं। नंबर एक, एक सिद्धांत है विशेष बहुमत का। उदाहरण के लिए अमेरिका दक्षिणी अमेरिका, रूस आदि के संविधानों में इस सिद्धांत का समावेश किया गया है। अमेरिका में दो तिहाई बहुमत का सिद्धांत लागू है, जबकि दक्षिण अफ्रीका और रूस जैसे देशों में तीन चौथाई बहुमत की आवश्यकता होती है। नंबर दो, दूसरा सिद्धांत है संशोधन की प्रक्रिया में जनता की भागीदारी का। यह सिद्धांत कई आधुनिक संविधानों में अपनाया गया है। स्विट्जरलैंड में तो जनता को संशोधन की प्रक्रिया शुरू करने तक का अधिकार है। रूस और इटली अन्य ऐसे देश हैं जहां जनता को संविधान में संशोधन करने या संशोधन के अनुमोदन का अधिकार दिया गया है। प्रश्न नंबर आठ, संघीय संरचना का अर्थ क्या है? उत्तर, संघीय संरचना का अर्थ है कि राज्यों की शक्तियों, शक्तियां केंद्र सरकार की दया पर निर्भर नहीं करती। संविधान में राज्यों की शक्तियों को सुनिश्चित करने के लिए यह व्यवस्था की गई है कि वह जब आधे राज्यों की विधान पालिकाएं किसी संशोधन विधेयक को पारित नहीं कर देती तब तक वह संशोधन प्रभावी नहीं माना जा सकता। संघीय संरचना से संबंधित प्रभाव प्रभाव प्रावधानों के अलावा मौलिक अधिकारों के प्रावधानों को भी इसी प्रकार सुरक्षित बनाया गया है। प्रश्न नंबर नौ, भारतीय संविधान में संशोधन करने के लिए व्यापक बहुमत की आवश्यकता क्यों पड़ती है? समझाइए। उत्तर, भारतीय संविधान में संशोधन करने के लिए व्यापक बहुमत की आवश्यकता इसलिए पड़ती है क्योंकि इस प्रक्रिया में राज्यों को सीमित भूमिका दी गई है। हमारे संविधान निर्माता इस बात को लेकर सचेत थे कि संविधान में संशोधन की प्रक्रिया को इतना आसान नहीं बना दिया जाना चाहिए कि उसके साथ जब चाहे छेड़खानी की जा सके, लेकिन साथ ही उन्होंने इस बात का ख्याल भी रखा कि भावी पीढ़ी अपने समय की ज़रूरतों के हिसाब से इनमें आवश्यक संशोधन कर सके। प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित शब्दों पर टिप्पणी कीजिए। नंबर एक, तकनीकी भाषा में संशोधन या प्रशासनिक। नंबर दो, संविधान की व्याख्या। नंबर तीन, राजनीतिक में आम सहमति के माध्यम से संशोधन। नंबर चार, विवादास्पद संशोधन। उत्तर नंबर एक, तकनीकी भाषा में संशोधन या प्रशासनिक। भारतीय संविधान के पहली श्रेणी में तकनीकी भाषा में संशोधन या प्रशासनिक संशोधन है जो प्राकृतिक के हैं और यह संविधान की मूल उपलब्धियों को स्पष्ट बनाने, उनकी व्याख्या करने तथा छिटपुट संशोधन से संबंधित है। उन्हें केवल सिर्फ तकनीकी भाषा में संशोधन कहा जा सकता है। वास्तव में वह इन उपबंधों में कोई विशेष बदलाव नहीं करते हैं। उदाहरण के लिए उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा का साठ वर्ष से बढ़कर बढ़ाकर बासठ वर्ष पंद्रहवां संशोधन करना और इसी प्रकार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन बढ़ाने संबंधित संशोधन पचपनवां संशोधन है तथा विधायिकाओं में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण संबंधित संशोधन है जो मूल उपलब्ध में आरक्षण की बात दस वर्ष की अवधि के लिए कही गई थी, परंतु इन वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व देने के लिए इस अवधि को प्रत्येक दस वर्षों की समाप्ति पर एक संशोधन द्वारा आगामी दस वर्षों के लिए बढ़ावा बढ़ाना आवश्यक समझा गया।
नंबर दो, संविधान की व्याख्या। संविधान की व्याख्या को लेकर न्यायपालिका और सरकार के बीच अक्सर मतभेद पैदा होते रहे हैं। संविधान के अनेक संशोधन इन्हीं मतभेदों की उपज के रूप में होने देखे जा सकते हैं। इस तरह के टकराव पैदा होने पर संसद को संशोधन का सहारा लेकर संविधान की किसी एक व्याख्या को प्रमाणित सिद्ध करना पड़ता है। प्रजातंत्र में विभिन्न संस्थाएँ संविधान और अपनी शक्तियों की अपने अपने तरीके से व्याख्या करती हैं। यह लोकतांत्रिक व्यवस्था का एक अहम लक्षण है। कई बार संसद इन न्यायिक व्यवस्थाओं से सहमत नहीं होती है और इसे न्यायपालिका के नियमों को नियंत्रित करने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ता है। 1970 से 1975 के दौरान ऐसी अनेक परिस्थितियाँ पैदा हुई। उदाहरण के लिए मौलिक अधिकारों और नीति निर्देशक सिद्धांतों को लेकर संसद और न्यायपालिका के बीच अक्सर मतभेद पैदा होते रहे। इसी प्रकार निजी संपत्ति के अधिकार के दायरे तथा संविधान में संशोधन के अधिकार की सीमा को लेकर भी दोनों के बीच विवाद उठते रहे हैं। नंबर तीन, राजनीतिक में आम सहमति के माध्यम से संशोधन में बहुत से संशोधन ऐसे हैं जिन्हें राजनीतिक दलों की आपसी सहमति का परिणाम माना जा सकता है। ऐसे संशोधन तत्कालीन राजनीतिक दर्शन और समाज की आकांक्षाओं को समाहित करने के लिए किए गए थे। दल बदल विरोधी कानून बावनवां तथा इक्यावनवां संशोधन के अलावा इस काल में मताधिकार की आयु को 21 से 18 वर्ष करने के लिए संविधान में संशोधन हुआ और तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन किए गए थे। इस काल में नौकरियों में आरक्षण सीमा बढ़ाने और प्रवेश संबंधित नियमों को स्पष्ट करने के लिए भी संशोधन किए गए। सन उन्नीस सौ बानवे तिरानवे के बाद इन कदमों को लेकर देश के एक आम सहमति का माहौल पैदा हुआ और इन मुद्दों से संबंधित संशोधन पारित करने में कोई खास दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ा। नंबर चार, विवादास्पद संशोधन। भारतीय संविधान में संशोधन करने के प्रश्न पर आज तक कोई विवाद उत्पन्न नहीं हुआ है, परंतु अस्सी के दशक में इन संशोधनों को लेकर विधि और राजनीति के दायरों में भारी बहस छिड़ी थी। उन्नीस सौ इकहत्तर छिहत्तर में के समय में विपक्षी दल इन संशोधनों को संदेह की दृष्टि से देखते थे। उनका मानना था कि इन संशोधनों के माध्यम से सत्तारूढ़ दल संविधान के मूल स्वरूप को बिगाड़ना चाहता है। इस संबंध में अड़तीसवां, उनतालीसवां और बयालीसवां संशोधन विशेष रूप से विवादास्पद रहे हैं विवादास्पद रहे हैं। जून 1975 में देश में आपातकाल की घोषणा की गई। यह तीन संशोधन इसी पृष्ठ पृष्ठभूमि से निकले थे। इन संशोधनों का लक्ष्य संविधान के कई महत्वपूर्ण हिस्से में बुनियादी परिवर्तन करना था। प्रश्न नंबर ग्यारह, भारतीय संविधान की मूल संरचना तथा उनके विकास वर्णन कीजिए। प्रश्न नंबर उत्तर, भारतीय संविधान के विकास को जिस बात ने बहुत दूर तक प्रभावित किया है वह है संविधान की मूल संरचना का सिद्धांत। इस सिद्धांत को न्यायपालिका ने बेफसा बेफसवानंद भारती, केशवानंद भारती के प्रसिद्ध मामलों में प्रतिपादित किया था। इस निर्णय ने संविधान के विकास में निम्नलिखित सहयोग दिया। नंबर एक, इस निर्णय वे द्वारा संसद की संविधान में संशोधन करने की शक्तियों की सीमाएँ निर्धारित की गई। नंबर दो, यह संविधान के किसी या किसी या सभी भागों के संपूर्ण संशोधन निर्धारित सीमाओं के अंदर की अनुमति देता है। नंबर तीन, संविधान की मूल संरचना या उसके बुनियादी तत्व का उल्लंघन करने का किसी संशोधन के बारे में न्यायपालिका का फैसला अंतिम होगा। केशवानंद भारतीय मामले में यह बात स्पष्ट हो गई। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.